Nitya Technology Advanced Chip Level Laptop Repair Training Institute.
इसको ये भी चेक कर लेते हैं एक बार कि यूएसबी अंडरस्कोर ऑन हैश का सिग्नल कहाँ से आ रहा है। जैसे मैंने आपको बताया कि आईओ कंट्रोलर से आएगा, कुछ नहीं करना है, सेम उस सिग्नल को, खैर इसको नहीं करते हम, ये दोनों सेम है इसलिए मैंने इसको कर लिया, अदरवाइज हम बाहर वाले सिग्नल को करते, इसको अंदर वाले इनेबल को कभी नहीं कॉपी करना, इसको हम कॉपी करते हैं, सपोज इसी को कॉपी कर लेते हैं, कुछ नहीं है, राइट कॉपी पेस्ट सर्च, ठीक है। सर्च करेगा तो पीडीएफ का कोई लेना देना नहीं है कि कहाँ सर्च हो रहा है, उसने तो पूरे उसने schematic में पूरा ही बता देना कि ये पर्टिकुलर नाम जो आपने कॉपी पेस्ट किया ये पूरे सर्किट डायग्राम के ऊपर कहाँ कहाँ पे है। तो फर्स्ट हमने सर्च किया तो ये यहीं पर था जहां से हमने कॉपी किया। सेकंड उसने उस सेकंड उसने यहाँ इसके बाहर वाला बता दिया, दो ही जगह सेम नाम है दोनों बता दिए। थर्ड वन इज यहाँ से आउटपुट हो रहा है, तो ये है क्या है अगर आप देखेंगे तो
ये है एस I O.
ये हमारी S I O I T eight five eight six I T E company की एट फाइव एट सिक्स के नाम से इसका पार्ट नंबर है, और ये दिस इज द कंट्रोलर जो कंट्रोल कर रही है इस पर्टिकुलर सिग्नल को, ठीक है। ये USB underscore on hash, alright. ये अब नेक्स्ट देखते हैं क्या हो रहा है बीच में। यूएसबी अंडरस्कोर ऑन हैश के ऊपर इन्होंने पांच वोल्टेज से पुल अप करके रखा हुआ है, तो हंड्रेड के रजिस्टर से इसको पुल अप करके रखा हुआ है। पुल अप का थ्योरी पता है सबको या किसी को कुछ कंफ्यूजन है?
आप सभी को पता है कि पुल अप और पुल डाउन क्या होता है?
नहीं सर क्लियर है। हाँ सर क्लियर है।
नहीं सर।
बता दीजिए सर।
थोड़ा सा मैं ब्रीफ में ज्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, छोटा सा एक चीज बताऊंगा आपको, ठीक है, हल्के सी फटाफट समझ लेना इसको।
नहीं सर।
तो ये रजिस्टर है, अगर ये सपोज लो वैल्यू का होता दस ओम का, ठीक है, तो इस पे अगर यहाँ पर पीछे से तीन वोल्टेज आती या पांच वोल्टेज आ जाए, ठीक है, तो वो इस रेजिस्टेंस के रजिस्टर के अंदर इतनी रेजिस्टेंस है ही नहीं कि वो इसको आगे सपोज कोई भी सर्किट है या आईसी है, लोड है, लोड समझो आप, आगे कोई भी लोड है उसको कोई दिक्कत आ जाती है तो इस रेजिस्टेंस के अंदर इतनी वैल्यू है, इतनी पावर ही नहीं है इसकी, इतनी रेजिस्टेंस है ही नहीं कि वो इस शॉर्टिंग को यहां तक ना आने दे, ठीक है, क्योंकि इसकी वैल्यू बहुत लो है। तो यहाँ पर अगर कोई दिक्कत आती है तो उसका लोड हमको इस रेजिस्टेंस, या तो रेजिस्टेंस ओपन हो जाएगा क्योंकि लो वैल्यू का है, या फिर यहाँ पर इस ट्रैक पे हमको शॉर्टिंग मिलेगी ही मिलेगी अगर ये आईसी शॉर्ट हो गई है।
ठीक है, इत, इतना समझे आप लो वैल्यू रेजिस्टेंस के बारे में
ठीक है। हाँ।
कि ये जो लो वैल्यू का रेजिस्टेंस है, रेजिस्टर है, इसकी इतनी रेजिस्टेंस है ही नहीं कि अगर आगे कोई लोड पड़ता है तो यहाँ तक ना आए, या तो ओपन होगा नहीं तो इस पूरे ट्रैक को साथ के साथ शॉर्ट करके रखेगा। अगर ये रेजिस्टेंस नीचे वाली 100 किलो ओम की लगी होगी तो इसके अंदर इतनी ताकत है, मैं देखो ब्रीफ में बता रहा हूँ, रेजिस्टर नहीं पढ़ रहे हम, तो इसको ये ना सोचना कि रेजिस्टर का के बारे में पढ़ रहे हैं हम, बस एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ। अगर ये रेजिस्टर 100 किलो ओम का लगा होगा, उस केस में अगर आईसी शॉर्ट होती है तो यहाँ की शॉर्टिंग यहाँ पर नहीं जाएगी, क्योंकि ये उस टाइम जैसे हम पढ़ते हैं ना रेजिस्टर रुकावट का काम करता है, सबने पढ़ा हुआ है कि रेजिस्टर जो है करंट के फ्लो को रोकने का काम कर। रेजिस्टर या रेजिस्टेंस इंग्लिश वर्ड है ना यार, इसका मतलब भी तो यही है रुकावट, ठीक है। तो ये इस टाइम पर ये काम करेगा कि अगर यहाँ पर कोई लोड है और वो खराब हो चुका है तो ये हाई वैल्यू का रेजिस्टर 100 किलो ओम का यहाँ का लोड यहाँ नहीं जाने देगा। समझे बात? ये एक रेजिस्टेंस लगा हुआ था, अभी सर्किट में वापस जाएंगे, उसके यहाँ पर 5 वोल्टेज थी, ठीक है, और ये वाला ट्रैक दिया था उन्होंने यूएसबी अंडरस्कोर ऑन हैश, ठीक है, और यहां से ये ट्रैक गया हुआ था हमारा आईओ को, ठीक है, ये था,
हाँ यही था।
ठीक है। तो इस केस में आप मेरे को बताओ, देखो एक चीज याद रखना, जिस भी सिग्नल के आगे हैश लगा होगा ना, एग्जैक्ट किसी चीज को नहीं मानना, 99% ऑलमोस्ट परफेक्ट ही होता है। 99% चांसेस केस में ये होता है जिस भी सिग्नल के आगे हैशटैग लगा होगा वो सिग्नल तब ऑन माना जाएगा जब वो लो हो जाएगा, ठीक है। Ravi sir इसको क्या कहते हैं? लो एक्टिव,
हाँ active low low active.
Active low. जिस भी सिग्नल में ये हैश लगा होगा सिग्नल के आगे, उसको ऑन तब माना जाएगा जब वो एक्टिव लो होगा, मतलब कि वो लो हो जाएगी वहां पर वोल्टेज, जब वोल्टेज वहां पर बंद हो जाएगी तो आपने मानना है कि यहां पर ये सिग्नल आ रहा है जहां पर भी हैश है, ओके, हैशटैग लगा हुआ है। तो इस केस में क्या होता है, ये यूएसबी ऑन पर जब हम पावर देते हैं तो पहले ये 5 वोल्टेज, सपोज ये 100 किलो ओम का लगा हुआ था, अभी हमने देखा भी था सर्किट में, अभी हम फिर से जाएंगे सर्किट पे, ये 100 किलो ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ था रेजिस्टर। तो उस केस में जब आगे कोई लोड था ही नहीं, जब आगे कोई लोड था ही नहीं, आईओ ने भी इस सिग्नल को ऑन करके छोड़ा हुआ था, ओपन छोड़ा हुआ था, मतलब आईओ खराब जो हम पहले खराब खराब कर रहे थे उसका मतलब यही था कि कोई भी किसी भी तरीके से आगे से रजिस्टर के आगे से सर्किट को लो करवाना। तो इस केस में आईओ ने अपने इंटरनल सर्किट के with the help of internal circuit उसने इस ट्रैक को ओपन छोड़ा हुआ है। जब ये ओपन हो जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है ये पांच वोल्टेज डायरेक्ट पास कर जाएगी, क्योंकि आगे कोई लोड ही नहीं है, इसने ओपन कर दिया इस ट्रैक को और ये डायरेक्टली पास हो जाएगी, ना ही आईओ शॉर्ट है ना ही यूएसबी ऑन की आईसी शॉर्ट है, तो लोड है ही नहीं, तो ये पांच वोल्ट डायरेक्ट पास हो जाएगी और इस पर्टिकुलर सिग्नल पे पांच वोल्टेज आएगी। और अभी हमने क्या देखा, क्या बोल रहा था कि अगर इस सिग्नल पे हैश लिखा है तो जब ये पांच वोल्टेज बंद हो जाएगी तब हम मानेंगे कि ये सिग्नल आ रहा है। ठीक है, तो समझ आया थोड़ा सा ये पुलअप का। तो इसको इन्होंने पांच वोल्टेज से पुल करके रखा हुआ है, इस पर्टिकुलर ट्रैक को पांच वोल्टेज से पुल करके रखा हुआ है इस सिग्नल को। अगर इस सिग्नल को कुछ भी आगे करेंगे तो ये पांच वोल्टेज को डिस्टर्बेंस नहीं आएगी, क्योंकि सौ किलो ओम का है, जैसे मैंने बताया यहाँ का लोड, लोड यहाँ नहीं जाएगा, तो यहाँ की कुछ भी लो होती है या कुछ भी होता है तो यहाँ नहीं जाएगी। तो पुलअप का थोड़ा सा आइडिया हुआ आपको कि पुल करके रखा हुआ है, पुलअप करके रखा हुआ है।
उठा के रखा हुआ है।
जैसे अभी हमने देखा था कि पांच वोल्टेज से मैंने बोला पुल करके रखा हुआ, तो आप देखोगे यहाँ पर सौ किलो ओम का रेजिस्टर लगा हुआ है और फाइव वोल्टेज ऑलवेज उस पर आ रही है। ऑलवेज बोले तो पावर जैसे ही आपने अडेप्टर लगाया पांच वोल्टेज इस रेजिस्टर से पास होके सीधी यूएसबी ऑन पे चले जाएगी। ये रेगुलेटर था जिसमें हम देख रहे थे अभी कि पांच वोल्टेज यहाँ से यहाँ पास होगी। बोलना साथ साथ में बोलो एक आधा बंदा यार, Ravi sir आपना ठीक है।
Yes sir.
अभी हम देख रहे थे ना, तो यहाँ पर हैश लगा हुआ है, हैश लगा हुआ है तो इसका मतलब वहां से रेगुलरली यहाँ से पहले वाले पॉइंट से पांच वोल्टेज आ रही होगी, पांच वोल्टेज से इस सिग्नल को पुल अप करके रखा है और हमको पता है हैश है, तो अगर यहाँ पांच वोल्टेज आ रही तो इट मींस अगर यहाँ पर पांच वोल्टेज आ रही है तो यहाँ से यहाँ पांच वोल्टेज क्रॉस नहीं करेगी।
Yes sir, yes sir.
तो हमको इसके सर्किट के सिग्नल के नाम से पता लग गया कि जब तक ये, पहले तो हमको पता है कि जब तक ये आएगा नहीं इनेबल तब तक ये पास नहीं करेगा। अब हमको इसकी ये भी कंडीशन पता लगी कि इनेबल पे होगा क्या, जिसको हम मानेंगे कि इनेबल आ रहा है, कि ये रेगुलेटर इनेबल हो रहा है। तो हमने देखा यूएसबी अंडरस्कोर ऑन हैश, हमने इसको सर्च किया, हमने दे, हमने देखा यहाँ पांच वोल्टेज आ रही है, तो हमको पता है हैश लगा तो ये पांच वोल्टेज जब बैठेगी लो लॉजिक एक्टिव होगा तो ये पास करेगा। तो हमको हमने देखा कि ये यूएसबी ऑन हमारा आ कहाँ से रहा है, कंट्रोलर से, ठीक है, कंट्रोलर से आ रहा है। अब इस, अब इसके अंदर आप फॉल्ट डायग्नोज कर सकते हो कि यूएसबी ऑन हैश क्यों नहीं हो रहा। इस केस में आपकी कंट्रोलर भी खराब हो सकती है, ट्रैक भी खराब हो सकता है,
पुल अप रजिस्टर भी खराब हो सकता है।
पुल अप रजिस्टर भी खराब, वही बोलने ही वाला था मैं, बड़ा बहुत बढ़िया, सही जा रहे हो। ये पुल अप रजिस्टर भी खराब हो सकता है, सपोज ये लो वैल्यू का हो गया हो और ये प्रोटेक्ट, वो जो रुकावट वाला काम है वो कर ही ना पा रहा हो।
है ना। मतलब इसके रिलेटेड मेन कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपको पता लग गया कि ये ही होगा तो ही काम बनेगा भाई, तुक्का मैं नहीं मारूंगा, मैं हाथ भी नहीं लगाऊंगा मदरबोर्ड को, जंपर जंपर बाढ़ में जाए, मेरे को पहले एग्जैक्टली पहले पता लग जाए, फिर उसमें अगर मेरे को जंपर लगाने से काम चल जाता है और बाकी सर्किट में बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता तो मैं जंपर मारूंगा। लेकिन अगर जंपर मारने से काम नहीं चलता, जब सर्किट काम ही नहीं किया, ये यूएसबी ऑन पे पांच वोल्टेज की पांच वोल्टेज ही है, तो फिर मतलब ही नहीं बनता ना यार, यूएसबी को जबरदस्ती पांच वोल्ट देने से उखाड़ भी क्या लोगे आप, क्योंकि उसका डाटा क्लॉक तो काम करना शुरू करेगा ही नहीं। ठीक है, तो ये पांच वोल्टेज का लॉजिक क्लियर हुआ।
Right. Yes sir.
ठीक है, अब जैसे एक ये रेगुलेटर है, कईयों में जरूरी नहीं है, अब किसी किसी सर्किट में यूएसबी ऑन ये जो कंट्रोलर से आ रही है सप्लाई, कईयों में किसी कहीं नॉर्मल रेगुलेटर भी, बिल्कुल नॉर्मल रेगुलेटर भी लगे होते हैं, बस आपने वो देखना वो पासिंग सही होनी चाहिए। उन केसेस में आप जंपर भी मार सकते हो। अब इतने आप लायक हो चुके हो इस इतनी सी चीज को देख के कि आपको पता है ये कैसे काम करेगा। इस बोर्ड की ये वाली सप्लाई देखते हैं कहाँ से आ रही है, कहाँ से आनी चाहिए ये पांच वोल्टेज की सप्लाई कहाँ से आनी चाहिए,
से
ये भी रेगुलेटर से ही आना चाहिए।
देखते हैं। हमारे आइडिया से वहीं कहीं किसी ना किसी रेगुलेटर से ही आएगी, कोई ना कोई पासिंग हो ही रही होगी ना। देखिए ये रेगुलेटर है, इसके अंदर डिफरेंट बोर्ड था, हमने तो आपके सामने, मैं तो यूएसबी पोर्ट ढूंढ रहा था, इट मींस कि मैंने कोई आपको प्रैक्टिस करके नहीं पढ़ा रहा, मुझे तो आइडिया कि मुझे पता होना ही है और कुछ होना ही नहीं है।
राइट.
ये भी रेगुलेटर है, रेगुलेटर की तीन रिक्वायरमेंट्स बताई थी, वोल्ट इन और रिक्वायरमेंट नहीं, रिक्वायरमेंट तो दो ही है, वोल्ट इन तीन ही है, सॉरी तीन ही, ग्राउंड, वोल्ट इन और इनेबल, और वो फिर वोल्ट आउट करेगा। ठीक है, तो इसकी वोल्ट इन पे पांच वोल्टेज ऑलवेज आ रही है, सेम बोर्ड है, चाहे वो पुराना बोर्ड था या नया बोर्ड है। तो दो तीन पे पांच वोल्टेज आएगी, आप चेक करो, पहले तो आप ये चेक करो पांच वोल्टेज आ भी रही कि नहीं रही, क्या पता यहीं से सर्किट पता लगे, यहीं से कहीं से ब्रेक हुआ पड़ा, तो आप इनेबल शनेबल देखते जा रहे हो। तो ये इतने आप सभी समझदार हो कि ये सब चीजें देख लोगे। वोल्ट इन आपने देखना वोल्ट आउट हो रही कि नहीं हो रही, नहीं हो रही तो वोल्ट आउट शॉर्ट भी हो सकता है आपका यूएसबी। आपको देखना आजकल बच्चे या लोग जबरदस्ती यूएसबी पोर्ट ठोकते रहते हैं, अंदर से ब्रेक कर देते हैं, तो उसमें आपने ये भी देखना है पर्टिकुलर पॉइंट आके जो आउटपुट है कहीं ये शॉर्ट तो नहीं है। फिर आपको पता है तभी निकलेगी जब हमारा ये पर्टिकुलर सिग्नल आएगा इनेबल, और इस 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 सिग्नल के आगे क्या लगा हुआ है बोलो कोई, तो what does it mean,
Hash hash low low active
low active है। और इसके इनेबल के ऊपर भी ये डंडा सा लगा ना,
बार लगा हुआ है, बार बार।
underscore लगा है। हाँ बार लगी है।
हाँ, तो इसका भी हमें दोनों चीजों से पता लग गया। एक तो आईसी बनाने वालों ने अपना ये बना दिया कि ये भी हमारे इनेबल पे लो इनेबल देना, और एक सर्किट डिजाइनर ने उस पर लो इनेबल का अपना सिग्नल दे दिया, दोनों ने अपने अपने सिग्नल्स दे दिए। ठीक है, तो हम इसको पता है भाई यहाँ पर लो आएगा तो ही होगा। अब हम देखते हैं पहले ये सर्किट कहाँ से लो आ रहा है, क्या है क्या नहीं।
इसी को सर्च कर लेंगे, सिस अंडरस्कोर, ये इधर भी जा रहा है, ये पर्टिकुलर, ये कोई समझ गए ना ये क्या है, ये एक जैक है, जैक के आगे रेगुलेटर, उसके जो आगे पीसीबी लगी होगी ना, जो आगे अलग से कार्ड लगा होगा जहां पर यूएसबी पोर्ट होंगे, उस पर रेगुलेटर आईसी वहां पर होगी, तो एक उसके लिए जा रही है।
जैक है जैक। हम्म, हाँ।
कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है यार, छोड़ दो, ये कुछ नहीं एट द रेट है और ये कुछ भी नहीं है, इसको उतारो लगाओ कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला,
ये तो मिलेगा भी नहीं।
ये है ही नहीं है, लगा ही नहीं हुआ एट द रेट है। और वैसे भी अगर लगा हो नहीं लगा हो आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये आप जब सर्किट अच्छे से पढ़ लोगे आपको देख के पता लग जाएगा, इस नाम से पता लग जाएगा, इसका कोई लेना देना नहीं है। ये एक लॉजिक लगा हुआ है इस पांच वोल्टेज को सिस ऑन हैश को लो करने के लिए ये एक पर्टिकुलर सर्किट लगा हुआ है, ठीक है। अब ये पर्टिकुलर सर्किट को पहले करते हैं थोड़ा सा zoom। देखो इससे पहले वाले सर्किट में बिल्कुल सिंपल था कि कंट्रोलर अपने इंटरनल लॉजिक से पांच वोल्टेज जो पुल अप करके रखी हुई थी उसको लो कर देती थी, लेकिन इसमें थोड़ा सा इन्होंने एन चैनल एक मॉसफेट लगा दिया। हम देखते हैं इसको थोड़ा सा करते हैं बड़ा। अगर किसी को कोई भी कंफ्यूजन हो ना, अपनी कॉपी में साथ के साथ लिखते रहना है ताकि हम क्लास के एंड में एक बार उस पर हम बात कर पाए, नहीं तो भूल जाओगे कि मैंने क्या सोचा था, क्या पूछना था सर, भूल ही गया मैं। ये है, हमको पता है यहाँ पर लो आना चाहिए according to the circuit signal name के हिसाब से, ठीक है। अब हम इसको सर्च, सपोज यहाँ पर पांच वोल्टेज आ रही है तो हम ऑब्वियसली बात है इसको सर्च करेंगे यार क्यों नहीं लो हो रहा है ये सर्किट, ठीक है, क्योंकि हमें पता है पांच वोल्टेज आती रहेगी तो पासिंग होनी नहीं है।
हम्म।
हमने देखा यार अच्छा ये बना हुआ है एक सर्किट। अब इसके लिए अगर हम देखें तो ये कौन सा मॉसफेट है, फेट है वैसे तो, चलो मॉसफेट ही बोल लो, एन चैनल है, सबको पता है
एन चैनल। जी सर।
क्या पहचान है, सबको पता है। गेट की तरफ अगर एरो अंदर गेट की तरफ है तो it is a N channel, अगर गेट से टुवर्ड्स दूसरी तरफ है तो पी चैनल है, ठीक है, सिंपल। जब मॉसफेट की क्लास होगी तो आपको इतनी डिटेल में बताया जाएगा कि फिर आपको पता लगेगा सच में मॉसफेट चीज क्या होती है। तो अगर हम देखें कि ये पांच वोल्टेज यहाँ पर लो होनी चाहिए, तभी तो हमारी यूएसबी, तभी तो हमारा वो ऑन यूएसबी के लिए पांच वोल्ट पास होगी ना आगे वाले सर्किट में, क्योंकि हैश है। हम चाहते हैं कि ये वाला पॉइंट लो हो जाए, ये वाला पॉइंट लो होगा तो इस स्विच को ऑन होना जरूरी है ना,
यस सर।
हाँ सर।
क्योंकि इसका एक साइड ग्राउंड है।
हाँ वो फाइव वोल्ट नीचे चला जाएगा।
जैसे ये ऑन होगा ये ग्राउंड यहां पास करेगा,
यस सर। हाँ।
ये बोले तो स्विच ऑन हुआ, ठीक है। तो इस स्विच को ऑन कर, करेंगे तो ये ग्राउंड यहां पास होगा, और जैसे ये ग्राउंड यहां पास होगा तो आप लोग को, जैसे मैंने स्टार्टिंग में एक लेमैन लैंग्वेज में एग्जांपल बताई थी कि जैसे ही इस हाई वैल्यू का रजिस्टर लगा है यहां पर लोड पड़ेगा तो ये पांच वोल्ट यहां तो आएगी नहीं, और ना ही यहाँ की ग्राउंड यहाँ जाएगी, ये बीच में रुकावट बन जाएगा ना,
जी सर। जी सर।
ठीक है ना। तो इस स्विच को ऑन करना है हमने, जब ये स्विच ऑन होगा ये ग्राउंड यहां पास होगा और ये वैलिड हो जाएगा सिग्नल हैश वाला, ठीक है। लेकिन ये स्विच ऑन कैसे होगा, जब इसके गेट पर हमको पता है एन चैनल मॉसफेट है, अपने दिमाग में याद रखना है, और ये स्विच है और ये हाई लॉजिक से ऑन होगा, ठीक है।
तो ग्राउंड है, सोर्स से ज्यादा वोल्टेज होनी चाहिए, Ravi sir ने आपको स्टार्टिंग से ही बताया था।
जी सर।
तो इट मींस हम सबको पता है इस स्विच को ऑन होने के लिए इसके गेट वाले पॉइंट पे वोल्टेज आनी चाहिए ग्राउंड से ज्यादा, तो ये स्विच ऑन हो जाएगा। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सपोज हम एक एग्जांपल लेके चल रहे हैं, ये पांच वोल्ट है, यहाँ पर पांच वोल्टेज ही आते जा रही है और ये स्विच ऑफ है। ठीक है, तो इस केस में हमको पता है भाई ये स्विच ऑन होने के लिए ये पर्टिकुलर सप्लाई आनी चाहिए सिस ऑन। ठीक है, हम चेक करते हैं भैया, ठीक है, यहाँ पांच वोल्टेज आ रही है, ग्राउंड है।
यस।
यहाँ पर हम देखते हैं कि सप्लाई नहीं आ रही। जब यहाँ पर सप्लाई नहीं आ रही तो ऑब्वियसली बात है ये स्विच ऑफ रहेगा। जब ये स्विच ऑफ रहेगा तो ये ग्राउंड यहाँ शिफ्ट होगी ही नहीं। जब ये ग्राउंड यहाँ शिफ्ट होगी नहीं, इसको आगे कोई रुकावट मिलेगी नहीं और ये पांच वोल्ट की पांच वोल्ट पास करेगा। ठीक है, तो इस केस में हम सर्च करते हैं सिस ऑन को कि सिस ऑन आ कहाँ से रहा। हमें हमारी रिक्वायरमेंट है कि सिस ऑन आना चाहिए। इसको कॉपी पेस्ट, ये देख लो, ये सिस ऑन है, ये सिस ऑन हैश है, दोनों को सेम नहीं है। अगर एक डॉट का भी फर्क आ गया, अगर एक डॉट का भी फर्क आ गया तो समझ लेना कि उसकी मदरबोर्ड के ऊपर ट्रैक अलग है, इसका ट्रैक अलग है। चाहे बीच में एक रजिस्टर ही क्यों ना लगाओ, लेकिन रजिस्टर से पहले वाले का नाम कुछ और होगा, रजिस्टर से बाद वाले का नाम कुछ और होगा। तो कोई भी नाम सेम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सेम नाम को ही आपने प्रेफर करना है, उसी को आपने मान के चलना कि ये ट्रैक सेम है, ये एक ही ट्रैक है और इसमें सब पे कंटिन्यूटी आएगी आपस में। तो सिस ऑन को हम सर्च करते हैं, ये सिस ऑन है,
आयो पे आ गया।
ठीक है। जैसे देखो था पहले वाले मदरबोर्ड में भी जो यूएसबी अंडरस्कोर ऑन हैश था, कहाँ से आया था?
आयो से।
आईओ से ही आ रहा था।
आईओ से आया था। तो इसमें भी आईओ से आया, बट ये अलग-अलग कंपनीज हैं जिन्होंने मदरबोर्ड डिजाइन किए हैं, तो थोड़ा सा हर कंपनी का ना अपना एक ट्रेडमार्क होता है सर्किट डिजाइन करने का, वो उसी तरीके से ट्रेडमार्क डिजाइन करती है। तो इन्होंने थोड़ा सा लॉजिक बीच में दूसरा लगा दिया, तो इन्होंने सिस ऑन से ऑन किया उसको, ठीक है। हम देखते हैं भाई यहाँ से सिस ऑन, अभी हम पूरा सर्च कर लेते हैं एक बारी, कुछ और सर्किट में तो नहीं है। ये सभी नाम सर्च करते हैं जहां जहां पर भी है, कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। यहाँ से हमने इस कॉपी किया था, ये हैश है, ये हमारे काम का नहीं है। ये, ये एक और जगह, ये वही है, वही है,
आगे पीछे।
हाँ। एक यहाँ पर क्या है देख लेते हैं।
रैम रेगुलेटर।
हाँ, कोई ना कोई रेगुलेटर पे ये करवा रहा होगा। हाँ, रैम का रेगुलेटर है, सप्लाई बनवा रहा है, ठीक है। तो सिस ऑन की वजह मदद से इन्होंने जैसे ही यहाँ पर हम देखते हैं कि सप्लाई सिस ऑन नहीं निकल रही, तो खैर अगर हम इस सर्किट को देखें, अगर ये सप्लाई नहीं निकलती तो डिस्प्ले भी नहीं आएगी, क्योंकि हमने अभी देखा कि वो रैम के रेगुलेटर पे जा रही थी एज एन इनेबल। ठीक है यार, आप इस चीज को देखो, आपने एक चीज देखनी है कि मेरी ये रिक्वायरमेंट है मदरबोर्ड की, ठीक है, मेरे मदरबोर्ड पे इस पर्टिकुलर उसकी सेक्शन की ये रिक्वायरमेंट है।
जी सर।
अब जो सर्किट डिजाइनर था उसने जो कंट्रोलर यूज की उसके अंदर यूएसबी अंडरस्कोर सिस ऑन वाला जो पर्टिकुलर कंट्रोलर उसने यूज की उसमें वो जनरल पर्पस इनपुट आउटपुट की मे बी वो ट्रैक उसने कहीं और यूज कर दिया हुआ, उसका बिजी हो गया कंट्रोलर पूरी की पूरी। तो उसने रैम, उसने भी यही सोचा होगा मैंने अपना ये यूएसबी चलाना ही तो है, तो उसने भी ये सोचा होगा कि चलो हम सिस ऑन जो कि रैम सप्लाई पे इनेबल का काम करती है, रैम सप्लाई रेगुलेटर पे, तो इसी सप्लाई से मैं इसको इनेबल भी कर देता हूँ। मैंने अपनी, उसने भी उसको सिर्फ एक कमा, उसकी रिक्वायरमेंट ही पूरी की है, तो उसने भी सर्किट के साथ खेला ही हुआ है। तो आपने भी देखना है कि भाई रिक्वायरमेंट ये है, इसको इस तरीके से इसने पहुंचाया हुआ है, कुछ बड़ा कोई फन्ने का वाला कोई बहुत बड़ा उसने रॉकेट साइंस नहीं मारी हुई, जैसे वो खेल रहा है हम भी वैसे ही खेल लेंगे सर्किट के साथ। तो बस आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना यार, सर उसमें तो यूएसबी सिस ऑन था और वो सीधी यूएसबी पे ही जा रही थी ना, वो किसी रैम कंट्रोलर पे जा रही थी, लेकिन इसके अंदर यूएसबी के इनेबल के लिए भी जा रही है पावर के लिए, और रेगुलेटर रैम रेगुलेटर के इनेबल पे भी जा रही है। आपने सबकी रिक्वायरमेंट पूरी करनी है और आपको पता होना चाहिए इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, और आप सर्किट के साथ खेल सकते हो। ठीक है, तो ये सिस ऑन समझ आई बात इतनी थोड़ी मोटी मोटे तौर पे। यहाँ पर आएगा, ये स्विच ऑन हो जाएगा,
जी सर।
स्विच ऑन हुआ, ग्राउंड यहाँ पास हुई, ये पांच वोल्टेज यहाँ से यहाँ पास होनी शुरू हुई क्योंकि रुकावट का काम करे, आगे लोड आ गया, ये सिस ऑन हैश हमारा वैलिड हो जाएगा। और जैसे ही सिस ऑन हमारा जाएगा वैलिड होके तो आगे क्या होगा भाई, आगे
इनेबल हो जाए।
आगे पांच वोल्टेज के लिए जो रेगुलेटर था ये वाला, इसका इनेबल इसको मिल जाएगा और पांच वोल्टेज यहाँ से यहाँ पास हो जाएगी। जब आपको पूरा रास्ता पता होगा ना तो आप सब कुछ कर लोगे। आपने देखा इनेबल आ गई, पांच वोल्टेज तब भी पास नहीं हो रही यार। अब आपको इतना पता लग गया है कि ये दो पॉइंट्स तो क्लियर है मेरे, अब ये रेगुलेटर यहाँ तो काम नहीं कर रहा, या फिर इसके आउटपुट में जहां पर ये सप्लाई जा रही है वहां पर कोई शॉर्टिंग है या कुछ ऐसी चीज है जो आउटपुट निकलने ही नहीं दे रही, या तो रेगुलेटर निकाल नहीं रहा या रेगुलेटर निकाल रहा है और आगे वाला बंदा उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा, या तो आप दरवाजा अंदर से खोल ही नहीं रहे, या आप अंदर से धक्का तो मार रहे हो लेकिन आगे दरवाजे के उस तरफ कोई ऐसी चीज है जो दरवाजे को खुलने नहीं दे रही। ठीक है, तो अगर ये है, अगर इसमें आपने देखा यार इनेबल ही नहीं आ रहा तो आप इनेबल को पकड़ लोगे, या इसमें आपने देखा ये वाली पर्टिकुलर पांच वोल्टेज आ ही नहीं रही तो आप इसको पकड़ लोगे।
जी।
तो आप इसको नहीं देखोगे ना, तब आप इस केस में इसको नहीं देखोगे ना, आप इनेबल को देखोगे, आप बोलोगे इनेबल की ऐसी तैसी पहले पांच वोल्टेज तो पहुंचे जो ऑलवेज लिखा हुआ है, ऑलवेज का मतलब ये है कि यहाँ पर आनी ही आनी चाहिए।
जी सर।
तो जब आपको तीनों पॉइंट पता लग गए तो आप पर्टिकुलरली उसी जगह पे काम करोगे जहां पर आपको फॉल्ट नजर आया।
जी सर।
आप ये अगर और किसी जगह पे दिमाग नहीं लगाओगे ना, आपको जरूरत पड़ेगी दिमाग लगाने की, क्योंकि आपको पता है कि होना ही ऐसे है चाहे कुछ भी हो जाए।
और कोई भी मदरबोर्ड हो, ठीक है। जैसे अभी हमने रैंडमली कोई मदरबोर्ड उठाया, दोनों का सर्किट काम वही कर रहा था, सिर्फ उसके इनेबल्स के साथ सर्किट डिजाइनर ने थोड़ी सी चेंजेस की हुई थी, लेकिन अल्टीमेटली सर्किट डिजाइनर को भी इनेबल पहुंचाना ही पड़ा। उसके हाथ में भी नहीं था कि विदाउट इनेबल पहुंचाए कर देगा सब कुछ। अल्टीमेटली उसको भी इनेबल कंट्रोलर से ही पहुंचाना था और उसने पहुंचाया। समझे?
जी सर।